Good morning students, how are you? Today I will explain about use of in, on and under Use of in In का मतलब होता है मैं कि कोई भी चीज अगर किसी चीज के अंदर होती है तो हम वहाँ पे in यूज करते हैं For example, the mug is in the tub तो यह mug है, वो tub में है The man is in the car जो यह man है, आदमी है, वो car के अंदर है Next, use of on On का मतलब होता है कोई भी चीज अगर किसी चीज के उपर रख्यूई होती है और वो उसके touch होनी चीज है तो हम वहाँ पे on use करते हैं For example, the head is on the table यह head है, यह table के उपर रख्यूई है और यह table, वह मतलब ऐसे ही होना जी के touch होनी चीज अगर touch नहीं हो कोई चीज उपर है तो उसके लिए हम on use नहीं करेंगे Next, the bird is on the tree यह bird है वो ट्री के उपर है Next, use of under Under का use, under का use हम करते हैं जब कोई भी चीज किसी चीज के नीचे होती है जैसे the bag is under the chair, बेग है वो चेर के नीचे है The boy is under the tree, boy है वो ट्री के नीचे है तो इस तरीके से हमें in on or under का use करना है तो आप लोगों को 10 sentence बनाने है Thank you